नमस्कार, मैं हूं अभिषेक बारेट और आप इस वक्त मेरे साथ THE WINDOW पर हमारा स्पेशल सेगमेंट किस्सा कहानी देख रहे हैं। क्या आपको भारत की फिल्म इंडस्ट्री में ऐसा कोई चेहरा याद है जो गंभीर चेहरे के साथ बिना हंसे बोले रोमांस कर सकता था या फिर कर सकता है? क्या आपको इतनी दिलफरेब आंखें याद आती हैं कि आपके दफ्तर जाने का समय हो, हाथ में खाने का डिब्बा हो और आप घर की ड्योढ़ी से बाहर निकलने के लिए आगे बढ़ रहे हो और आपकी आंखों के सामने अचानक बगल में चल रहे टेलीविज़न पर उसकी कोई फिल्म सिर्फ उसकी आंखों से आपको ठिठकने पर मजबूर कर दे? ये काल्पनिक सिचुएशन आपके लिए हकीकत में अलग-अलग हो सकती है, लेकिन जो आंखें आपको किसी भी सूरत में रोक लें वो आंखें सिर्फ rajendra kumar की आंखें हो सकती हैं, वो कोई दूसरी आंखें नहीं हो सकती। आंखों से बहकर चेहरे पर फैल जाने वाली एक्टिंग भारतीय सिनेमा में rajendra kumar से अच्छी कोई नहीं कर पाया। वो अब भी अपवाद है। ज़्यादातर गंभीर अदायगी के लिए तय मेथड है कि आपके चेहरे को रूखा होना है, उस पर कुछ मेकअप होना है, लेकिन rajendra kumar ऐसे एक्टर थे जो मेकअप नहीं करते थे और जब उम्र की ढलान पर मेकअप करने की सलाह उनको दी जाती थी तो वो कहते थे उम्र मेकअप से कम नहीं होती, बेहतर ये है कि वो उसे स्वीकार करें और कैरेक्टर रोल करें। और उन्होंने किया भी यही। जिसकी ये कहानी है वो थे भारत के जुबली कुमार rajendra kumar. ये कहानी है भारत के सबसे विजनरी एक्टर की। पाकिस्तान के सियालकोट से आया ये लड़का एक टेक्सटाइल कारोबारी का बेटा था जिसके घर में तमाम वो ऐशो आराम मौजूद थे जो उसे अपना सपना पूरा करने में खलल डाल सकते थे, लेकिन उसे भारत के सबसे बड़े सुपरस्टार का दर्जा चाहिए था और इसके लिए उसे अपनी कलाई पर बंधी पिता की दी हुई घड़ी को बेचकर बम्बई आना पड़ा। यूं तो भारत पाकिस्तान के विभाजन के बाद पूरा परिवार ही दिल्ली आ गया था, पर अभी rajendra kumar तुली नाम के साधारण चेहरे मोहरे वाले इस लड़के को बम्बई बुला रही थी। एक शहर एक शख्स का इंतज़ार कर रहा था। वो लड़का बड़ा कारोबार छोड़कर बम्बई आ गया, पर सपने देखना तो बड़ा मामूली काम है, उन्हें पूरा करना बिल्कुल जुदा बात है। फिल्म इंडस्ट्री में rajendra kumar किसी को नहीं जानते थे। उन्नीस सौ उनतीस में पैदा हुए राजेंद्र इस वक्त महज इक्कीस साल के थे। वो मुंबई के एक गेस्ट हाउस जिसे बॉम्बे गेस्ट हाउस कहा जाता था, वहां आकर ठहरे और यहीं से वो रोज़ फिल्मों के ऑडिशन देने जाते थे। दुनिया में कोई भी इंसान बिना संघर्ष के कुछ बना हो, ये बात ही बेमानी है। rajendra kumar के इस संघर्ष से एक सुपरस्टार निकलने वाला था। Bombay guest house Bandra railway station के बगल में ही हुआ करता था। rajendra kumar हर जगह उस वक्त खुद को आजमा रहे थे, लेकिन बात नहीं बन रही थी। एक दिन उनकी मुलाकात मशहूर निर्माता, निर्देशक और लेखक एच एस रवैल से हुई और हीरो बनने का सपना छोड़कर वो रवैल के असिस्टेंट बन गए और बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर वो काम करने लगे। लेकिन उन्हें बनना था एक्टर, लेकिन वो शायद खुद को साधारण चेहरे वाला व्यक्ति मानते थे, इसीलिए उन्होंने चुपचाप ये मान लिया कि वो शायद हीरो नहीं बन सकेंगे। वो कहते हैं ना, हर इंसान का सपना एक दिन एक मोड़ पर पहुंचता जरूर है, जहां ईश्वर उसे पूरा करवाने के लिए किसी को भेजते हैं, वो अवसर ही आपको पहचानना पड़ता है। rajendra kumar के मरते हुए सपने को पूरा करने के लिए किस्मत से मशहूर निर्माता निर्देशक केदार शर्मा ने एक दिन rajendra kumar को देखा और वो समझ गए कि rajendra kumar का भविष्य क्या होने वाला है। केदार शर्मा की आंखें rajendra kumar में हिंदी सिनेमा का अगला सुपरस्टार देख चुकी थी। केदार शर्मा ने rajendra kumar को अपनी फिल्म जोगन में एक छोटा सा रोल दे दिया, पर यह रोल इतना बड़ा था कि rajendra kumar को इसने सफलता की राह पर खड़ा कर दिया। इसी को तो किस्मत कहते हैं। दरअसल इस फिल्म में लीड एक्टर थे हिंदी सिनेमा के ट्रेजेडी किंग दिलीप कुमार। राजेंद्र दिलीप कुमार के साथ अपनी पहली फिल्म में काम करेंगे, ये सपना सच होने से भी ज़्यादा बड़ी बात थी। rajendra kumar अब हिट हो चुके थे, पर बॉम्बे गेस्ट हाउस का मालिक भी rajendra kumar के नाम पर हिट हो गया। दरअसल इसके पीछे एक किस्सा है। rajendra kumar ने अपने संघर्ष के दिनों में जिस चारपाई का इस्तेमाल किया, जिस पर वो सोया करते थे, अब गेस्ट हाउस के एजेंट फुक्कड़ भाई ने इस चारपाई को हीरो बनने का सपना लेकर आने वालों को किराए पर देना शुरू कर दिया, वो भी मोटी रकम लेकर। फुक्कड़ भाई लोगों से कहा करता था कि rajendra kumar इसलिए सुपरस्टार बने क्योंकि वो इसी चारपाई पर सोते थे। उन्नीस सौ सत्तावन की महबूब खान की फिल्म मदर इंडिया ने सफलता के सारे कीर्तिमान तोड़ दिए और rajendra kumar अब सफलता की गारंटी माने जाने लगे। इस फिल्म से सुनील दत्त और rajendra kumar के बीच गहरी दोस्ती हुई और आगे चलकर दोनों समधी भी बने। rajendra kumar के बेटे कुमार गौरव से सुनील दत्त की बेटी नम्रता दत्त की शादी हुई। rajendra kumar की हर फिल्म गीत, साथी, संगम, ससुराल, मदर इंडिया, घराना, दिल एक मंदिर, आई मिलन की बेला, प्यार का सागर, आरजू, संगम, अनजाना, मेरे महबूब और भी बहुत सारी फिल्में सुपरहिट हुई। हालत ये थी कि साल उन्नीस सौ उनसठ से लेकर उन्नीस सौ छियासठ तक उनकी सभी फिल्में सुपरहिट हुई। उन्नीस सौ तिरसठ से 1966 तक तो उनकी हर फिल्म ही ब्लॉकबस्टर साबित हुई। मेरे महबूब, संगम, आई मिलन की बेला, सूरज और आरजू की ये छह फिल्में एक साथ जुबली सप्ताह मना रही थी। 25 हफ्तों तक लगातार उनकी ही फिल्में थिएटर में चलने लगी। 1964 में तो ये हालात थे कि सिनेमाघरों में rajendra kumar के अलावा किसी की फिल्म ही नहीं लगाई जाती थी। राज कपूर और दिलीप कुमार को भी लोगों ने rajendra kumar के सामने उस वक्त तवज्जो देना बंद कर दिया था। rajendra kumar की पहली फिल्म बेशक जोगन कही जाती है जो सुपरहिट हुई, पर देवेंद्र गोयल की फिल्म उनकी अगली फिल्म थी जिसकी सफलता के बाद rajendra kumar को एक टाइटल मिला, अ स्टार इज बॉर्न। हुआ भी यही था। rajendra kumar पहले से ही शादीशुदा थे, उनकी पत्नी का नाम शुक्ला है, लेकिन उनकी सफलता से कोई भी उनके क्रेज से बच नहीं पाया। शायरा बानो भी उनके साथ प्रेम में पड़ गई थी और नौबत यहाँ तक आई कि शायरा किसी भी कीमत पर rajendra kumar से शादी करना चाहती थी। बाद में दिलीप कुमार की समझाइश के बाद उन्होंने खुद दिलीप कुमार से ही शादी कर ली। ये भी शानदार है। फिल्म गूंज उठी शहनाई में rajendra kumar ने शहनाई वादक का किरदार निभाया और उस्ताद बिस्मिल्लाह खान ने उनके लिए शहनाई बजाई। लेकिन जब यह फिल्म आई तो बिस्मिल्लाह खान साहब ने rajendra kumar की एक्टिंग देखकर कहा कि मैं तो खुद को देखता ही रह गया, मुझे मैं ही नज़र आने लगा आप में। फिल्म संगम में खुद राज कपूर की एक्टिंग भी rajendra kumar के सामने कमज़ोर और फीकी पड़ गई। दोस्त के किरदार में वो इतने असल नज़र आते हैं कि दोस्ती की मिसाल याद करने पर वो आपके जहन में आने वाले सबसे पहले काल्पनिक दोस्त हो सकते हैं। एक्ट्रेस साधना उस ज़माने की मशहूर अदाकारा थी और फिल्म बन रही थी मेरे महबूब, लेकिन साधना को फिल्म की स्क्रिप्ट अच्छी नहीं लग रही थी तो उन्होंने इसमें काम करने से इनकार कर दिया। तब डायरेक्टर ने साधना को समझाया कि जुबली कुमार rajendra kumar ने ये फिल्म बतौर लीड एक्टर साइन की है, अगर जुबली कुमार को ये स्क्रिप्ट अच्छी लगी है तो ये सुपर हिट होगी क्योंकि वो बहुत विजनरी एक्टर हैं। साधना ने ये फिल्म स्वीकार कर ली और ये फिल्म सुपर हिट हुई। तब साधना को पता लगा कि जुबली कुमार का विजन कितना ज़्यादा कमाल का है। ऐसा ही आरजू के वक्त भी हुआ। rajendra kumar ने यह फिल्म आधी फीस में कर ली क्योंकि उन्हें पता था कि ये फिल्म साधना के साथ होने से सुपरहिट हो जाएगी। ऐसा ही हुआ। निर्माता रामानंद सागर ने rajendra kumar का एहसान उतारने के लिए उन्होंने आधी फीस में उनकी ये फिल्म की थी, इस वजह से दिल्ली से होने वाली सारी कमाई rajendra kumar को दे दी। इस तरह आधी फीस लेने की वजह से उन्हें दोगुनी से भी ज़्यादा फीस मिल गई। साथ ही साधना की एंट्री कराकर वो फिल्म को सुपरहिट करा ले गए। rajendra kumar इतने विजनरी व्यक्ति थे कि जब उम्र ढलने लगी तो उन्होंने हीरो के रोल छोड़कर कैरेक्टर रोल करना शुरू कर दिया, जबकि अमिताभ बच्चन जैसे सुपरस्टार भी हीरो बने रहने के लिए वो मोह नहीं छोड़ पाए और फ्लॉप होने के कई सालों बाद भी कैरेक्टर रोल उन्होंने नहीं किए। धर्मेंद्र, राकेश रोशन, राजेश खन्ना, महेश भट्ट, डेविड धवन, सलीम खान, जावेद अख्तर, किशोर कुमार के बेटे अमित कुमार, हिमेश रेशमिया, पंकज उधास, ऐसे लोगों को rajendra kumar ने ही अपने प्रोडक्शन या दूसरे प्रोडक्शंस को रेकमेंड किया, क्योंकि उन्हें इन लोगों की क्षमता का एहसास पहले से ही था। वो इतने साफ अभिनेता थे कि अपनी फिल्म वचन में उन्होंने मशहूर एक्ट्रेस गीता बाली के भाई का किरदार निभाया और ये फिल्म हिट हुई। लेकिन फिल्म के बाद दोनों को कई ऐसी फिल्मों के ऑफर आए जिनमें रोमांटिक रोल थे। rajendra kumar ने कभी भी ऐसी फिल्में नहीं की जिसमें योगिता बाली उनकी एक्ट्रेस हो, क्योंकि वो उन्हें फिल्म वचन के बाद अपनी बहन मानने लगे थे। उनकी कामयाबी को उनके बंगले से भी जोड़कर देखा जाता है। इसका भी एक किस्सा है। दरअसल नए नए हीरो बने rajendra kumar को किसी ने बताया कि कार्टर रोड पर एक बंगला बिक रहा है। rajendra kumar को भी ये बंगला पसंद आया, पर नए नए rajendra kumar के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो बंगलो खरीद सके। जब बी आर चोपड़ा को ये पता चला तो उन्होंने अपनी फिल्म कानून के साथ दो नई फिल्मों की एडवांस पेमेंट जुबली कुमार को दे दी ताकि वो ये घर खरीद सकें। लोग rajendra kumar से कहते थे कि ये घर भूता घर है, इसमें भूतों का साया है। लेकिन इस घर में जाने के बाद rajendra kumar सफलता की ऊंचाइयों पर चढ़ने लगे। इस घर में जाने के बाद उनकी हर फिल्म ही सुपर हिट होने लगी। अब ये बात चल पड़ी कि इसी बंगले की वजह से rajendra kumar जुबली कुमार बने हैं और जब ये बात राजेश खन्ना के कानों में पड़ी तो वो इस बंगले को पाने के लिए मचल उठे। rajendra kumar से उन्होंने कहा कि आप तो अपनी सफलता के शिखर पर हैं, मैं नया-नया हूँ इंडस्ट्री में, ये बंगला आप मुझे दे दें। rajendra kumar ने साढ़े तीन लाख रुपए में, जो बहुत कम पैसे थे उस ज़माने के हिसाब से, ये रकम लेकर उन्होंने ये बंगलो राजेश खन्ना को दे दिया। 1971 में राजेश खन्ना ने इसे अपने नाम करवा लिया। अब ये इत्तेफाक ही था कि बंगले में रहना शुरू करने के बाद एक के बाद एक राजेश खन्ना की 15 फिल्में सुपरहिट हुई। हाथी मेरे साथी, कटी पतंग, मर्यादा, महबूब की मेहंदी और आराधना जैसी फिल्मों से राजेश खन्ना ने तहलका मचा दिया कि उनके बारे में कहा जाने लगा, ऊपर आका नीचे काका। इस बंगले का नाम उन्होंने आशीर्वाद रखा। 2012 में राजेश खन्ना की मौत के बाद ये बंगला 90 करोड़ रुपए में उनके परिवार ने शशि किरण शेट्टी नाम के एक बिल्डर को बेचा, जहां अब बंगले को तोड़कर एक बहुमंजिला इमारत बनाई जा रही है। rajendra kumar इस बंगले से निकलने के बाद फिल्मों में बहुत लंबी पारी नहीं खेल पाए। हो सकता है ये एक इत्तेफाक हो, इसे अंधविश्वास के साथ नहीं जोड़ा जाना चाहिए। उनके पास ढलती उम्र के साथ काम की भी कमी हो गई। 1981 में rajendra kumar ने अपने बेटे कुमार गौरव की पहली फिल्म लव स्टोरी को प्रोड्यूस किया और ये फिल्म सुपरहिट हुई। इसके बाद वो कभी कभार पर्दे पर नजर आए, उन्हें कैंसर हो गया था। लंबी लड़ाई लड़ने के बाद 12 जुलाई 1999 को हिंदी फिल्म इंडस्ट्री का सूरज ढल गया। लोग कहते हैं कि उन्होंने तंगहाली में राजेश खन्ना को अपना बंगला बेचा। ऐसा नहीं है। अपनी मौत के वक्त वो फिल्म इंडस्ट्री के सबसे अमीर व्यक्तियों में से एक थे, क्योंकि जुबली कुमार बेहद दूरदर्शी व्यक्ति थे। उन्होंने पूरे जीवन पैसे का सही ढंग से सही जगह निवेश किया और सफलता को कभी अपने सर पर नहीं बैठने दिया। जुबली कुमार का जादू भुलाया नहीं जा सकेगा। बस इसे कहने की नाकाम कोशिशें हम जैसे लोग हमेशा करते रहेंगे। हम हमेशा एक काम और भी करते रहते हैं, आपको खबरें सुनाते हैं, किस्से सुनाते हैं और कहानियाँ सुनाते हैं। आपको हमारा एक काम करना चाहिए ताकि आपको इस तरह की खबरें, कहानियाँ और किस्से सुनने को तय समय पर मिल जाया करें। आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, कोई खबर आपसे छूटे ना, क्योंकि हम इन्हें आपके लिए बेहद मेहनत के साथ बनाते हैं, आपको सुनाते हैं और कोशिश करते हैं कि तमाम बार हमारी कोशिशें आपको पसंद आएँ। हमारे साथ बने रहिए, फिर मिलेंगे। शुक्रिया।